नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर एक नए वीडियो के साथ मैं हूं जी जायसवाल। आप देख रहे हैं target is possible. Common service centre के माध्यम से सबसे ज़्यादा इस्तेमाल की जाने वाली सर्विस digipay यानी आधार एटीएम। दोस्तों आज के इस वीडियो के माध्यम से नए वर्जन के बारे में, इसके अलावा आयरिस स्कैनर से भी आप लोग लॉगिन या फिर ट्रांजैक्शन के संबंधित कार्य को कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में कंप्लीट मैं आप लोगों को जानकारी देने वाला हूं कि digipay कैसे डाउनलोड करना है और कैसे आप लोग सफलतापूर्वक इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के बाद आप लोग इसमें लॉगिन कैसे करेंगे, ये पूरी प्रक्रिया इस वीडियो में शामिल होगी। अगर आप लोग पहली बार digipay यूज करने जा रहे हैं, जो कि कॉमन सर्विस सेंटर के माध्यम से सबसे महत्वपूर्ण सर्विस है और अनिवार्य रूप से सभी CSC वीएलई को इस पर कार्य करना अति आवश्यक है, अन्यथा आपकी CSC आईडी भविष्य में ब्लॉक कर दी जाएगी अगर आप digipay पे कार्य नहीं कर रहे हैं तो। तो आज ही आप लोग इस वीडियो को पूरा देखिए और कैसे डाउनलोड करना है और कैसे सफलतापूर्वक आप लोग इंस्टॉल करेंगे, पूरी प्रक्रिया आपको इसी वीडियो सेक्शन में मिलने वाली है। दोस्तों ऐसे यूजर्स जिन्होंने अभी तक Target is possible के इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, उनसे मैं रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। दोस्तों सबसे पहले आप लोगों को आ जाना होगा भारत योजना डॉट ओ आर जी के ऑफिशियल होम पेज पे, नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना होगा और यहाँ पे देखेंगे CSC के संबंधित जितने भी इम्पोर्टेंट लिंक हैं उन सभी सेवाओं का लिंक आपको डायरेक्टली इसी बेस पे, इसी वेबसाइट पे मिल जाएगा। जो भी योजनाएं चल रही हैं, चाहे वे राज्य स्तर पे हों या फिर CSC से जुड़ के काम हो रहा हो, उन सभी योजनाओं के संबंधित आपको डायरेक्ट लिंक यहाँ पे मिल जाएगा और आप लोग अपने डिजिटल सेवा पोर्टल की लॉगिन आईडी पासवर्ड की मदद से इसमें डायरेक्टली लॉगिन कर पाएंगे। यहाँ पे बहुत सारे सेवाओं का लिंक मैंने दे रखा है। यहाँ पे देखेंगे digipay आधार एटीएम, इस पे आप लोगों को क्लिक करना होगा। जैसे आप लोग इस पर क्लिक करेंगे आप लोग डायरेक्टली CSC का जो आधिकारिक वेबसाइट है digipay के लिए, उस पर आप लोग अपनी पहुंच बना पाएंगे। यहाँ पे देखेंगे डाउनलोड digipay का लिंक दे रहा है, आप लोगों को इस पर क्लिक कर लेना होगा। उसके बाद आपके सामने दो लिंक दिखाई देंगे, एक एंड्रॉयड फ़ोन के लिए, एक विंडो के लिए। तो मैं अपने तो मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लोग पीसी में कैसे इस्तेमाल करेंगे। तो मैं यहाँ पे पीसी के लिए डाउनलोड करूँगा। ये सेटअप डाउनलोड करने के बाद आप लोगों को इसे इंस्टॉल भी करना होता है, तो इसके भी संबंध में मैं आप लोगों को जानकारी दूंगा। यहाँ पे देखेंगे ये सॉफ्टवेयर डाउनलोड हो रहा है, थोड़ा सा वेट कर लेते हैं लोग। यहाँ पे देखिए ये सॉफ्टवेयर डाउनलोड हो गया। देखेंगे दोस्तों कि यहाँ पे ये सेटअप जिप फाइल में है, तो इसे आप लोगों को एक्सट्रैक्ट here करना होगा। तो यहाँ पे देखेंगे ये फोल्डर आ गया, यहाँ से आप लोगों को इसे इंस्टॉल करना होगा। तो मैं इसे इंस्टॉल कर लेता हूँ आपके सामने। जैसे जैसे मैं कर रहा हूँ, अगर आप लोग इसी स्टेप को फॉलो करेंगे तो भी आप लोग बहुत ही आसानी से digipay के इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर पाएंगे। तो यहाँ पे देंगे ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो गया। डेस्कटॉप पे इसका एक आइकन बन के आ जाएगा। यहाँ पे देंगे ये आइकन है, लेकिन ये अभी नहीं खुलेगा। यहाँ पे आप लोगों को इस एप्लीकेशन को खोलने से पहले आपको अपने डिवाइस में सिंगल मर्फो का या फिर मंत्रा का फिंगरप्रिंट स्कैनर या फिर आयरिस स्कैनर अटैच करना होगा। जैसे ही आपको किसी भी प्रकार का फिंगरप्रिंट डिवाइस या फिर आयरिस डिवाइस अटैच हो जाएगा, उसके बाद ही आप लोग इस एप्लीकेशन को खोल पाएंगे। तो चलिए मैं अपने सिस्टम में आयरिस डिवाइस को अटैच करता हूं और आगे की प्रक्रिया आपको बताता हूं। यहाँ दोस्तों मैंने अपने पीसी में आयरिस डिवाइस को अटैच कर लिया हूं। फिर इसको पहली बार अगर आप खोलें तो यहाँ पे देखेंगे रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पे ही आप लोग पहली बार में खोलें, बाद में आप किसी भी तरह से खोल सकते हैं। यहाँ थोड़ा सा आप लोगों को वेट करना होगा। जैसे ही तो यहाँ पे देखेंगे अभी भी आ रहा है unable to dedicated register biometric device. तो मैं यहाँ पे फिर से अपने आयरिस डिवाइस को रिमूव करूँगा अपने पीसी से, फिर अटैच करूँगा। यहाँ पे देखेंगे डिवाइस रिमूव, अभी आएगा डिवाइस अटैच। अब देखिए framework is ready to use. अब आप लोग अपने digipay को फिर से दोबारा से ओपन करेंगे रन एज एडमिनिस्ट्रेटर की मदद से, फिर ओके करना है। तो यहाँ पर आप लोग थोड़ा सा वेट कर लीजिए, जैसे ही वेरीफाई कर लेगा आपके फिंगरप्रिंट या फिर आयरिस डिवाइस को, ये एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर देखेंगे please wait server detail for display. तो यहाँ पर देखेंगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पर देखेंगे कुछ नया फीचर्स भी इसमें जोड़ा गया है। यहाँ पे आप लोग अपना C S C I D type करेंगे। यहाँ पे देखेंगे get O T P on mobile. इसके अलावा यहाँ पे ऑप्शन दे रहा है get O T P on C S C app. अगर आप लोगों ने CSC ऐप इस्तेमाल किया होगा तो उसके भी माध्यम से आप लोग ओ टी पी को प्राप्त कर सकते हैं, या फिर get O T P on email. तो मैं यहाँ पे सिंपल मोबाइल नंबर और यहाँ पे I agree पे क्लिक कर दूंगा और यहाँ पे मैं अपना C S C I D type कर देता हूँ। उसके बाद हम लोग नीचे प्रोसेस वाले बटन को प्रेस करेंगे। तो चलिए हम लोग यहाँ पे प्रोसेस वाले बटन को प्रेस करते हैं। यहाँ पे देखेंगे please wait, please wait, send O T P send और रजिस्टर मोबाइल नंबर। जैसे मुझे ओ टी पी मिलेगी मैं यहाँ पे ओ टी पी को दर्ज करूँगा। यहाँ देखेंगे मैं अपना ओ टी पी दर्ज कर दिया हूँ। और अब हमें यहाँ पे वैलिड ओ टी पी पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे देखेंगे वेरिली इन्फॉर्मेशन अवेलेबल, थोड़ा सा आप लोगों को वेट कर लेना होगा। यहाँ पे आपकी प्रक्रिया वेरीफाई हो रही है। अब देखेंगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा जहाँ पे वीएलई का नाम और वीएलई का मोबाइल नंबर, इसके अलावा आपका ज़िले का नाम और आपका स्टेट यहाँ पे दिखाई देगा। ऊपर ऑटोमेटिक आपका C S C I D दिखाई देगा। फिर आप लोगों को यहाँ पे I agree पे क्लिक कर लेना होगा और ऑथेंटिकेट पे क्लिक करना होगा। अगर आपने फिंगरप्रिंट डिवाइस अटैच किया है तो फिंगर का निशान देना होगा। अगर आपने आयरिस डिवाइस अपने पीसी या फिर अपने पीसी या फिर लैपटॉप के साथ अटैच किया है तो आप लोगों को आयरिस स्कैन करने की आवश्यकता होगी। तो चलिए मैं यहाँ पे ऑथेंटिकेट पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे आयरिस कैप्चर की प्रक्रिया शुरू हो रही है।
आप लोगों ने देखा मैंने यहाँ पे अपना आयरिस स्कैन कर लिया हूँ सफलतापूर्वक। अब इस एप्लीकेशन को ऑटोमेटिक रीस्टार्ट किया जाएगा। एप्लीकेशन रीस्टार्ट होने के बाद फिर से आप लोगों को एप्लीकेशन को ओपन करना होगा रन एज एडमिनिस्ट्रेटर की मदद से। फिर आप लोग यहाँ पर थोड़ा सा वेट करेंगे जैसे एप्लीकेशन खुलेगा। अब आप लोग अपने पीसी में digipay को सफलतापूर्वक इंस्टॉल और रजिस्ट्रेशन कर लिए हैं। अब आप लोगों को डायरेक्टली लॉगिन करने की आवश्यकता होगी। तो यहाँ पे फिर से आप लोगों को अपना C S C I D type कर देना होगा। फिर यहाँ पे I agree पे क्लिक कर लेना होगा और स्कैन आयरिस पे क्लिक कर लेना होगा। आपके डिवाइस में बत्ती जलेगी। अब आप लोगों को अपने आंखों का निशान देना होगा। अब आप लोगों को यहाँ पे get O T P, get O T P on mobile पे क्लिक करना होगा। एक ओ टी पी और डाल के आप लोगों को इस एप्लीकेशन को वेरीफाई करना होगा। तो यहाँ पे मैं क्लोज कर देता हूँ और यहाँ पे देखेंगे आप लोगों को एक ओ टी पी दर्ज करके वैलिड ओ टी पी पे क्लिक करना होगा। तो मैं यहाँ पे ओ टी पी टाइप कर देता हूँ। चलिए हम लोग यहाँ पे वैलिडेट ओ टी पी पे क्लिक कर देते हैं लोग। O T P validation success. अब आपका एप्लीकेशन खुल के आ जाएगा। आप लोग एप्लीकेशन का इंटरफेस देख सकते हैं। यहाँ पे वैलेट बैलेंस जीरो दिखा रहा है। तो आप लोगों को सिंपल से यहाँ पे पासबुक पे क्लिक कर लेना होगा। यहाँ पे जैसे आप लोग पासबुक पे क्लिक करेंगे आपका पूरा डिटेल यहाँ पे शो हो जाएगा। अब आप लोगों को फिर डैशबोर्ड पे आना होगा। तो आप लोग देखेंगे आपके digipay वॉलेट में बारह सौ तीस रुपये की राशि है। इसके अलावा यहाँ पे देखेंगे आप लोग मिनी स्टेटमेंट भी देख सकते हैं, पे आउट अपने खाते में ले सकते हैं। इसके अलावा खाते से पैसा विड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ पे खाते यहाँ पे किसी और के खाते में पैसे भेजने के ऑप्शन आए थे, लेकिन फिलहाल में उसे हटा लिया गया है। दोस्तों digipay में सबसे बेहतरीन मुझे क्या लगा, अब आप लोग किसी भी ऐसे बुजुर्ग व्यक्ति का अगर आप लोग फिंगर लेते थे digipay ट्रांजेक्शन करने में तो बार बार फेल हो जाता था, लेकिन आयरिस स्कैनिंग जब करेंगे तो वहाँ पे फेल होने के बहुत ही कम चांसेस होते हैं और एक ही बार में आपका ऑथेंटिकेशन सफलतापूर्वक हो जाएगा। तो दोस्तों ये जानकारी कैसी लगी digipay को लेकर? अगर आपके सिस्टम में ये प्रक्रिया नहीं हो पा रही है तो आप लोग कमेंट के माध्यम से भी जानकारियों को पूछ सकते हैं। आपके मन में कोई भी सवाल या फिर सुझाव हो तो भी आप लोग कमेंट के माध्यम से जानकारियों को बता सकते हैं। सो थैंक्स, जय हिंद, वंदे मातरम।